Good morning friends, welcome to study with neelam. आज है 13 जुलाई और 13 जुलाई के सभी बेस्ट टॉप करंट अफेयर्स क्वेश्चनों के साथ और पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन के साथ हम हमारा आज का लेक्चर शुरू करेंगे। उससे पहले जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। और जो स्टूडेंट पहले से मेरे चैनल पर हैं वो अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल का डिस्क्रिप्शन ज़रूर शेयर करें और वीडियो को भी ज़रूर शेयर करें, क्योंकि ये सभी के लिए उपयोगी है। अकेले अकेले ना पढ़ें, ओके। चलिए फ्रेंड्स, करते हैं हम आज का लेक्चर शुरू। हाल ही में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जम्मू कश्मीर में क्रमशः अखनूर और जम्मू में कितने पुलों का निर्माण किया गया है? तो राइट आंसर, ये दोनों जिले आपको याद रखने और राइट आंसर है 4 और 2। ओके, टोटल कितने? 6। तो जम्मू अखनूर में है 4 और जम्मू में है 2 पुलों का निर्माण किया जा रहा है। क्यों रहा चर्चा में? चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि जो हमारे रक्षा, रक्षा मंत्री हैं, कौन है? राजनाथ सिंह, उनके द्वारा ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इन पुलों का उद्घाटन किया गया है। ओके, इसलिए ये चर्चा में रहा, तो आपको ध्यान में रखना है। अब बात कर लेते हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की, B R O. B R O की स्थापना कब हुई थी? 1960 में इसकी स्थापना हुई। हेडक्वार्टर कहाँ पर है बी आर ओ का? तो ये नई दिल्ली में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं हरपाल सिंह। कौन है? हरपाल सिंह बी आर ओ के अध्यक्ष हैं। याद रखिएगा, जो हमारे सीमावर्ती राज्य जितने भी हैं वहां पर सड़क निर्माण, पुल निर्माण का जो कार्य होता है वो बी आर ओ के द्वारा ही किया जाता है। Border road, border road organisation. Okay, बात कर लेते हैं राजनाथ सिंह की। ये कौन है? हमारे रक्षा मंत्री हैं। ओके, और इनका लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? तो ये लखनऊ है। कौन सा है? लखनऊ है इनका लोकसभा क्षेत्र। और लखनऊ किस नदी के किनारे है? तो ये है गोमती नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? गोमती नदी के किनारे। क्लियर है? नेक्स्ट, भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण ने हाल ही में कितनी बीमा कंपनियों को कोविड नाइन्टीन के लिए कोरोना कवच स्वास्थ्य पॉलिसी लागू करने की मंजूरी दी है? मैं आप लोगों को, अगर जो स्टूडेंट मेरा रेगुलर देख रहे हैं करंट अफेयर्स का सेक्शन, तो मैंने आप लोगों को पहले भी कोरोना कवच के बारे में बताया था, कोरोना कवच पॉलिसी। ओके, तो ये कौन ने कहा है? भारतीय बीमा नियामक एवं प्राधिकरण ने कितनी कंपनियों को कहा है? 29 कंपनियों को। जो 29 बीमा कंपनियां हैं इन्हें मंजूरी मिल गई है किसके लिए? कोरोना कवच स्वास्थ्य पॉलिसी के लिए। देखिए इसकी खास विशेषता क्या है?
इसकी विशेषता ये है कि ये शॉर्ट टर्म के लिए मतलब कम समय के लिए होंगी, साढ़े तीन मंथ, साढ़े छः मंथ और साढ़े नौ मंथ। ओके, ये इनका टाइम पीरियड होगा और कितने तक रहेगी ये? पचास हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए तक की बीमा पॉलिसीज की जाएँगी। क्लियर है फ्रेंड्स? बात कर लेते हैं इरडाई की। इसको क्या बोलेंगे? Insurance regulatory and development authority of India, short में इसको इरडाई भी बोला जाता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 19 अप्रैल 2000 को। 19 अप्रैल सन 2000 में इरडई की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हैदराबाद में। कहाँ पर है? हैदराबाद। हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? मूसी नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? मूसी नदी के किनारे। वर्तमान में इरडई के चेयरमैन कौन है? तो ये है सुभाष चंद्र खुंटिया। कौन है? सुभाष चंद्र खुंटिया। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में केयर रेटिंग ने वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी कितनी अनुमानित की है? तो केयर रेटिंग ने अनुमानित की है 6.4। कोरोना वायरस के कारण भारत की अर्थव्यवस्था पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा, इसलिए 2021 वित्तीय वर्ष में हमारी जीडीपी कितने रहने का अनुमान बताया है केयर रेटिंग ने? तो ये बताया है 6.4%। ओके, ये अनुमान है तो अनुमानों को ध्यान में रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में राजकिरण रॉय का कार्यकाल दो वर्ष बढ़ा दिया गया है, यह किस बैंक के सीएमडी हैं? तो ये सीएमडी है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के। किसके सीएमडी है? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के सीएमडी हैं। देखिए यहाँ पर जो आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक है, इन दोनों का विलय यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में कर दिया गया था। अब ये भारत का पांचवा सबसे बड़ा बैंक बन गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसीलिए मैंने यहाँ पर आपके लिए तीनों ऑप्शनों को साथ रख दिया था। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, ये पांचवा बड़ा बैंक है। अब बात कर लेते हैं यूनियन बैंक की। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 11 नवंबर 1919 को। 11 नवंबर 1919 में यूनियन बैंक की स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। हेडक्वार्टर मुंबई में। और सीएमडी कौन है? तो ये है राजकिरण रॉय। कौन है? राजकिरण रॉय। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा गूगल करंट क्या है? गूगल का सोशल प्लेटफॉर्म है, संगठनों की सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, इसने गूगल प्लस का स्थान लिया। तो राइट आंसर इज डी, उपरोक्त सभी। देखिए जो ऑफिस में कलीग्स वगैरह होते हैं, किसी फाइल को एक्सचेंज करना होता है, ऑर्गेनाइजेशन की किसी सूचना का आदान प्रदान करना होता है, तो वो सभी किससे करते थे? गूगल प्लस से करते थे। और गूगल प्लस का अब वर्तमान में नाम बदल के क्या कर दिया गया है? गूगल करंट इसका नाम कर दिया गया है। और इससे रिलेटेड ये सारी इन्फॉर्मेशन सही है, तो आंसर क्या है?
डी इसका राइट आंसर है। ओके, चलिए अब देख लेते हैं गूगल की स्थापना कब हुई थी। तो गूगल की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठानवे में। कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में। हेडक्वार्टर कहाँ है गूगल का? तो ये हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में। कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। वर्तमान में इसके सीई कौन, सीईओ कौन है? तो ये भारतीय मूल के कौन है? सुंदर पिचई। कौन है? सुंदर पिचई। ओके फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा गूगल करंट। हागिया सोफिया समाचारों में चर्चा में रहा, यह क्या है? तो राइट, देखिए मैं इस क्वेश्चन में आप लोगों को पहले ही बता देती हूँ, मैं आपका थोड़ा समय लूंगी क्योंकि मुझे आपको अच्छे से समझाना है, तो वीडियो लॉन्ग हो जाए तो प्लीज़ परेशान मत ही होइएगा। हागिया सोफिया ये तुर्की की एक मस्जिद है, है ना, तुर्की की एक मस्जिद, इसे अभी घोषित कर दिया गया है वहाँ के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार, अब मस्जिद बना दिया गया है। ओके, क्लियर है। अब बढ़ते हैं आगे। देखिए ये तुर्की के इस्तांबुल नगर में एक चर्च था। सबसे पहले ये क्या था? एक प्रार्थना स्थल था, फिर इसे कैथोलिक चर्च में बनाया गया। क्या बना दिया गया? Catholic church. कैथोलिक चर्च के बाद इसे बना दिया गया एक क्या? म्यूज मस्जिद। मस्जिद के बाद फिर बनाया गया इसे म्यूजियम, और बाद में इस म्यूजियम को ही क्या बना दिया गया? अब 2020 में मस्जिद बना दिया गया है। चलिए तो शुरू करते हैं हम इसे। रोमन सम्राट के जो सम्राट थे जस्टिन फर्स्ट ने छठी शताब्दी में, छठी शताब्दी में इसे क्या बनाया था? एक मस्जिद बनाया था। ओके, फिर 1456 में कन्यानिया विजय के बाद ओस्मान बिजोनिया ने इसे मस्जिद में बदला। पूजा स्थल को किसमें बदल दिया? मस्जिद में बदल दिया। फिर जो जिस तरीके से यहाँ पर जैसे अपने यहाँ पर राष्ट्रपति हैं और सॉरी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है, इसी तरीके से तुर्की में थे कमाल मुस्तफ़ा अतातुर्क। ठीक है, तो कमाल मुस्तफ़ा अतातुर्क एक उदारवादी थे। इन्होंने इस मस्जिद को किसमें बदल दिया? संग्रहालय में बदल दिया। किसमें बदल दिया? संग्रहालय में बदल दिया। तो पहले रही मस्जिद, मस्जिद के बाद बना चर्च, और चर्च के बाद बना था ये म्यूजियम। ओके, तीसरी कंडीशन में ये म्यूजियम था 2020 जून तक। 2020 जुलाई में इसे तुर्की के सर्वोच्च न्यायालय ने क्या घोषित कर दिया? फिर से मस्जिद घोषित कर दिया है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए ये 1500 साल पुराना एक महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक स्ट्रक्चर है। कितने साल पुराना है? 1500 साल पुराना। तो यूनेस्को ने तुर्की को चेतावनी भी दी है कि भाई वो ऐतिहासिक चीज़ों से छेड़छाड़ ना करे। क्यों? क्योंकि ये पहले एक चर्च था, चर्च से म्यूजियम बना, तो जो विश्व भर के ईसाई हैं उन्होंने भी इसके लिए तुर्की सरकार को क्या कहा है, मतलब विरोध किया है इसका कि भाई इसको म्यूजियम ही रहने देते, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा संख्या में पर्यटक हर वर्ष तुर्की घूमने आते थे। लेकिन तुर्की की जो तैयब एर्दोगन सरकार है उसने इसे किसमें बदल दिया है? अब जुलाई 2020 में एक मस्जिद बना दिया है। ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, अब बात कर लेते हैं तुर्की की। तो आपकी जो करंट कंडीशन है वो वापस से क्या हो गई है? मस्जिद हो गई है, याद रखिएगा। अब देखिए तुर्की के जो कैपिटल है वो क्या है? तुर्की की कैपिटल अंकारा इसकी कैपिटल है। क्या है? अंकारा। करेंसी क्या है तुर्की की? तो ये लीरा है, एग्जाम में आ चुकी है इसलिए ध्यान रखिएगा। तुर्की की करेंसी लीरा है। और इसके राष्ट्रपति कौन है? तो राष्ट्रपति हैं तैयब एर्दोगन। कौन है राष्ट्रपति? तैयब एर्दोगन हैं। और ये यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ओके फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोरोना वायरस के बाद पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच किन देशों के मध्य खेला गया? तो ये खेला गया है इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के मध्य। किस किस के मध्य? इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के मध्य, कोरोना वायरस के बाद। तो ये याद रखिएगा। इंग्लैंड की बात कर लेते हैं यहाँ पर। इंग्लैंड की कैपिटल क्या है? लंदन है। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है जो भी अभी हाल ही में कोरोना वायरस से फ्री हुए हैं? Boris Johnson. कौन है? Boris Johnson. और एलिस्टर कुक जो हैं उन्हें हाल ही में जो यहाँ के क्रिकेटर हैं उन्हें क्या उपाधि दी गई है? नाइटहुड की उपाधि दी गई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में ओडिशा सरकार ने कितने जिलों को नक्सल प्रभावित क्षेत्रों की सूची से हटा दिया है? तो हाल ही में ओडिशा सरकार ने हटाया है यहाँ पर पाँच जिलों को। ठीक है, इससे पहले छह जिले हटाए थे और अब हटाए हैं पाँच, तो टोटल कितने हो गए? ग्यारह। ओके, ये याद रखिएगा आप लोग। अब ग्यारह जिले हो गए जो क्या हो गए हैं, नक्सल प्रभावित क्षेत्रों से मुक्त हो गए। देखिए इन्हें मुक्त करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि केंद्र सरकार द्वारा सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर्स मतलब खर्च दिया जाता है। सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर्स जो दिए जाते हैं उस सूची से अब कितने ग्यारह कितने जिले मुक्त हो गए हैं ओडिशा सरकार के? टोटल ग्यारह जिले मुक्त हो गए। अभी हाल ही में पांच हटाए गए तो हम इन पांच पे ध्यान देंगे। आंगुल, बोध, संभलपुर, देवगढ़ और नयागढ़। ओके, ये आपको पांच याद रखना है। बात कर लेते हैं ओडिशा सरकार की। तो ओडिशा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक। कौन है? नवीन पटनायक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में अमेरिकी नौसेना में शामिल होने वाली पहली अश्वेत महिला पायलट कौन बन गई हैं? तो ये बन गई हैं मैडलिन, मैडलिन स्विगल।
मैडलिन स्विगल पहली अश्वेत महिला बन गई। देखिए भाई, आप लोग हर वक्त सुनते होंगे अमेरिका के केस में हम अश्वेत अश्वेत शब्द यूज करते हैं। पहला अमेरिका में अश्वेत ये बना, पहला अमेरिका में वो बना। जितनी भी यूरोपीय कंट्रीज हैं यहाँ पर श्वेत या गोरेपन को या गोरी चमड़ी को पहले सर्वोच्चता की निशानी माना जाता था, लेकिन अमेरिका में भी बहुत बड़े लेवल पर अश्वेत मतलब जो श्वेत लोग होते थे उनको इम्पोर्टेंट दी जाती थी और अश्वेतों को गुलाम बनाया जाता था। ओके, अगर आपने twelve years of slave movie देखी होगी तो आपको समझ में आएगा, और अगर नहीं देखी तो प्लीज़ देखिएगा, आपको पूरी पता चलेगा कि अश्वेतों के साथ अमेरिका में और अन्य यूरोपीय कंट्रीज में किस तरीके का व्यवहार होता था। इसलिए अब अगर वहाँ पर कोई भी अश्वेत व्यक्ति किसी अच्छे पद पर पहुँचता है तो उसे मतलब मार्क किया जाता है, वो बहुत बड़ी उपलब्धि होती है। जैसे बराक ओबामा पहले अश्वेत राष्ट्रपति बने थे, इसी तरीके से जितने भी अश्वेत इंपॉर्टेंट पद पर पहुँचते हैं तो वो उसे बड़ा माना जाता है। ओके, तो ये मैडलिन स्विगल हैं, ये बनी है अमेरिकी नौसेना में पहली महिला पायलट। ओके, ये याद रखना है आपको। देखिए अश्वेत हैं इसलिए इंपॉर्टेंट है, वरना भारत अमेरिकी नौसेना में इससे पहले लड़ाकू विमान चलाने वाली पहली महिला बनी थी कौन? 1974 में रोजमेरी, ये पहली महिला थी जिन्होंने लड़ाकू विमान उड़ाया था। लेकिन अश्वेत की बात आएगी तो आपको मैडलिन स्विगल को ही याद रखना है। ओके, अदर ऑप्शन देख लेते हैं। ये यूएस मिलिट्री यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट करने वाली, मिलिट्री यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट करने वाली पहली सिख महिला है अनमोल नारंग। ओके, केथी सुलेमन ये यूएसए की हैं और विश्व के सबसे गहरे, सॉरी पृथ्वी के सबसे गहरे स्थल तक पहुँचने वाली पहली महिला हैं। और मैरी डब्ल्यू जैक्सन ये कौन है? ये अफ्रीकी अमेरिकी इंजीनियर हैं, अफ्रीकी अमेरिकी इंजीनियर थी ये, पहली इंजीनियर थी। कहाँ, किस ऑर्गेनाइजेशन में? नासा में। और नासा अपने वॉशिंगटन वाले जो हेडक्वार्टर है, मुख्य हेडक्वार्टर, उसका नाम इन्हीं के नाम पर रखेगा। मैरी डब्ल्यू जैक्सन नासा का नया हेडक्वार्टर का नाम होगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये सारे फैक्ट आपको नासा से रिलेटेड याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में इंस्टाग्राम भारत में टिकटॉक के जैसे किस नाम से नए फीचर को लॉन्च कर रहा है? तो ये लॉन्च कर रहा है रील्स को। ओके, इसमें भी 50 सेकंड्स का वीडियो होगा, म्यूजिक होगा, आप उसे यूज करके और, और अपनी स्टोरीज पर शेयर कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए अभी हाल ही में एफबी का भी एक सोशल इसी तरीके से जो था लेसो, उसको एफबी ने क्या कर दिया है, बंद कर दिया है। तो आप ये ध्यान रखिए क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी लेसो की। फिर है सोशल मीडिया ऐप किसने लॉन्च किया था? एलिमेंट हाल ही में, जो हमारे देश का पहला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है Facebook की तरह एलिमेंट, किसने लॉन्च किया? हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने। एम वेंकैया नायडू ने। इनकी बुक आई थी अभी लीडिंग लर्निंग लिसनिंग, ओके, दो ईयर का इनका जो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल था, उसके बाद इन्होंने ये बुक लिखी थी। इंस्टाग्राम, इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है इंस्टाग्राम के? तो ये हैं केविन सिस्टोरियम और माइक केरिंगर। केविन सिस्टोरियम और माइक केरिंगर। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा top ten today's current affairs. अब बढ़ते हैं हम पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन की तरफ। लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन पर देश का पहला हेल्थ एटीएम लॉन्च किया गया है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तेजस विमान में यात्रा करने वाले पहले रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग चेनानी नेसारी का नाम बदल दिया गया है ना, ये चेनारी नेसारी नाम कर दिया गया, जो सुरंग थी उसका नाम क्या कर दिया गया अब? श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग कर दिया गया। इसी तरीके से कलकत्ता पोर्ट का नाम भी बदल कर क्या कर दिया गया? श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर दिया गया है। जो जम्मू कश्मीर और जम्मू और श्रीनगर के मध्य की दूरी को 31 किलोमीटर कम करती है। कौन सी सुरंग? चेनानी नेसारी सुरंग या फिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। इसे मैं पीडीएफ में करेक्ट कर दूंगी। फिनो पेमेंट बैंक के द्वारा भविष्य बचत खाता 10 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए प्रारंभ किया गया है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ओके, भरोसा एप्लीकेशन किसने लॉन्च की थी? हेल्पलाइन, तो ये ओडिशा के केंद्रीय विद्यालय ने की थी, ये मैं आपको कल बता चुकी हूँ। जो स्टूडेंट ने पुराने मेरे लेक्चर नहीं देखे हैं करंट अफेयर्स के, वो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर देखें, वहाँ पर आपको वो इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिलेगी जो आपको और कहीं नहीं मिल रही होगी। ओके, इसकी मैं गारंटी दे रही हूँ। His holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography के लेखक कौन है? तो ये हैं तेंजिंग गे देथोंग। तेंजिंग गे देथोंग। 1989 में वर्तमान दलाई लामा को नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। याद रखिएगा, जो अभी दलाई लामा इन्हें 1989 में इनकी शिक्षाओं के लिए, शांति के लिए, धार्मिक शिक्षा, सांस्कृतिक शिक्षा के लिए, उन्नति के लिए और शांति के लिए जो कार्य करे इन्होंने, उसके लिए इन्हें 1989 में शांति का नोबेल प्राइज मिला था। संगीत जगत के सर्वोच्च सम्मान ग्रैमी अवार्ड विजेता 79 इयर्स सॉरी 1979 विजेता चार्ली डेनियल का हाल ही में निधन हो गया है, इन्हें याद रखिएगा। सुरेश आमोनकर यह गोवा के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री थे, जिन्हें कोरोना वायरस की वजह से इनका भी निधन हो गया है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 की विजेता इंग्लैंड थी और जीता और हार उपविजेता कौन था? न्यूजीलैंड था। हाल ही में इंग्लैंड के क्रिकेटर एलिस्टर कुक को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया है। स्क्वैश खिलाड़ी रनेम एल वेल्ली ये महिला हैं, फीमेल वेल्ली जो इजिप्ट की खिलाड़ी हैं, हाल ही में इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है, स्क्वैश खेलती हैं। इजिप्ट की कैपिटल काहिरा है, मुद्रा इजिप्ट पौंड है और राष्ट्रपति कौन है इजिप्ट के या मिस्र के? Abdul Fattah al Sisi, Abdul Fattah al Sisi. Horn और अफ्रीका, हॉर्न ऑफ अफ्रीका के देश, ये क्वेश्चन बहुत आता है। मैप होगा अगर आपके पास तो मैप में ज़रूर देखिएगा। ये जो इस तरीके से अफ्रीका का थोड़ा सा जो पार्ट निकला है, ये हॉर्न की तरह लगता है ना, सिंह की तरह, तो इसमें ये चार देश स्थित हैं। ओके, तो चारों को याद रखिएगा, सोमालिया, इथोपिया, जिबूती, इरिट्रिया। ये आईएएस में पूछा जा चुका है 2012-13 में। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, किसी भी क्वेश्चन को छोटा या बड़ा ना समझें, आपका नॉलेज कम या ज़्यादा हो सकता है लेकिन क्वेश्चन छोटा बड़ा नहीं होता। ओके, सराय खुमालो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली अफ्रीकी महिला है, वेरी आईएमपी, ये पूछा जा सकता है आपसे। भारतीय नौसेना ने 5 मई 2020 को समुद्र सेतु नाम से मालदीव से भारतीयों को लाने के लिए कौन सा अभियान शुरू करा था? समुद्र सेतु अभियान शुरू करा था, जो अब समाप्त हो चुका है। इससे लगभग 4000 भारतीयों को वापस लाया गया है कोरोना वायरस के समय मालदीव से। जलस्वा और मगर, ये दो हमारे जहाज थे, याद रखिएगा, जलस्वा और मगर, इन जहाजों का क्या किया गया था? ये समुद्र सेतु अभियान में उपयोग किया गया था। ऑपरेशन शील्ड कोरोना वायरस के खिलाफ दिल्ली सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया था। Operation shield. Operation Sanjeevani medicine के लिए मालदीव पहुंचाने के लिए भारतीय वायुसेना द्वारा प्रारंभ किया गया था संजीवनी ऑपरेशन। ऑपरेशन वनीला, ये डायना तूफान आया था कहाँ पर? मेडागास्कर में, वहां पर भारतीय नौसेना द्वारा चलाया गया था। कौन सा? भारतीय जल सेना द्वारा वनीला ऑपरेशन। जल सेना अध्यक्ष कौन है वर्तमान में 24वें क्रम के? तो ये हैं कर्मवीर सिंह। कौन है? कर्मवीर सिंह। क्रम क्या है इनका? 24वां। इंडियन नेवी डे कब मनाते हैं प्रतिवर्ष? तो ये 4 दिसंबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 4 दिसंबर को मनाते हैं। Pioneer Indian nationalism Dada Bhai Naoroji की बायोग्राफी किसने लिखी है? दिनकर पटेल ने लिखी है। किसने लिखी है? दिनकर पटेल ने लिखी है। वुहान डायरी के लेखक कौन है? फांग फांग है। कौन है? फांग फांग। ई पंचायत पुरस्कार 2020 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? हिमाचल प्रदेश राज्य को प्राप्त हुआ है। फागली और लोसर फेस्टिवल हिमाचल प्रदेश में मनाए जाते हैं। देखिए लोसर फेस्टिवल लद्दाख में भी मनाया जाता है, तो आपको ऑप्शन में ध्यान रखना होगा कि हिमाचल प्रदेश और लद्दाख साथ साथ हैं, तो फिर अपने को उस तरीके से क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर लगाना होगा। ओके, तो ये जुलाई के जो अभी तक के हमने डे सेलिब्रेट किए हैं ये मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दिए ताकि आप लोगों को याद रहे। नेशनल डॉक्टर डे एक जुलाई, इसका थीम क्या था? Lessen the mortality of COVID nineteen. एक जुलाई को ही राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस, एक जुलाई को ही राष्ट्रीय चार्टर्ड अकाउंटेंट दिवस। दो जुलाई को क्या मनाया? वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे, वर्ल्ड स्पोर्ट जर्नलिस्ट डे तीन जुलाई को मनाया हमने। इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव, है ना, कोऑपरेटिव सोसाइटीज का कौन मनाता है? ये यूएनओ द्वारा मनाया जाता है, याद रखिएगा। इसकी थीम क्या रही 2020 में? Cops for climate action, cops for climate action. चार जुलाई को क्या मनाया गया? धर्मचक्र दिवस, ये सारनाथ में है ना, सारनाथ में सेलिब्रेट हुआ था और पूरे विश्व में मनाया जाता है बौद्धों के द्वारा। और सात जुलाई को मनाया था विश्व चॉकलेट दिवस। और ग्यारह जुलाई को क्या मनाया हमने? विश्व जनसंख्या दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस। ओके फ्रेंड्स, तो सभी फैक्ट याद रखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने किसी भी एक स्टडी, स्टडी रिलेटेड ग्रुप में, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, और अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरा official टेलीग्राम channel study with Neelam join कर सकते हैं। मैं Facebook और इंस्टा पर भी हूँ। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन चाहिए तो आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं। Okay friends, thanks for watching this video.